नमस्कार, saroj the apron girl पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज की recipe है खजूर बर्फ़ी। ये तो आप सभी जानते हैं कि खजूर सेहत के लिए कितना फ़ायदेमंद होता है और सर्दियों के मौसम में हमें खजूर का सेवन ज़रूर करना चाहिए। तो यहाँ पे हम बनाएंगे खजूर की बर्फ़ी। ये जो खजूर की बर्फ़ी होती हैं ये टेस्टी तो होती ही हैं, साथ ही साथ हमारी हेल्थ के लिए भी ये बहुत अच्छी होती हैं और इसे घर पर आसानी से बनाकर तैयार किया जा सकता है। तो आइए देख लेते हैं हमने घर पर खजूर की बर्फ़ी को किस तरीके से बनाया है। खजूर की बर्फ़ी बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक कटोरी सीडलेस खजूर लिए हैं जिनके अंदर बीज नहीं है। अगर आप खजूर लेते हैं और उसके अंदर अगर बीज होते हैं तो पहले आप बीज को निकाल करके अलग कर दीजिए। और उसके बाद मैंने क्या किया कि खजूर को मैंने छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। तो खजूर को अच्छे से साफ़ करके इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लीजिए। इसके बाद एक मिक्सी का बाउल लीजिए और उसके अंदर हम कट किए हुए खजूर को ट्रांसफ़र करेंगे और साथ ही इसमें डालेंगे आधा कप दूध। नॉर्मल टेम्परेचर का दूध है ये, गर्म करके ठंडा किया हुआ दूध लिया है मैंने। और अब ढक्कन लगा करके इसका एक बारीक पेस्ट तैयार कर लेंगे। अब गैस पे रखें एक कढ़ाई और उसमें डालें एक चम्मच देसी घी। घी जैसे ही मेल्ट हो जाए तो उसमें हम पिसा हुआ खजूर का पेस्ट ऐड करेंगे। पेस्ट डालने के बाद इसे घी के साथ पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पे पका लीजिए। पाँच मिनट पकाने के बाद आप देख सकते हैं इसका पेस्ट का कलर भी चेंज हो गया है और जो घी है वो भी सेपरेट होने लगा है। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक से दो चम्मच। और इसके बाद इसमें ऐड करेंगे चीनी। चीनी मैंने यहाँ पे वन फोर्थ कप ली है क्योंकि खजूर जो होते हैं वो पहले से ही काफ़ी मीठे होते हैं, तो मीठा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग यूज करें। और मीठा डालने के बाद जो पेस्ट है वो फिर से पतला हो जाएगा, तो इसे हमें फिर से तीन से चार मिनट तक पकाना है। चलाते रहेंगे चम्मच से ताकि पेस्ट कढ़ाई में चिपके नहीं, और इसे अच्छे से पका लेंगे। ये देखिए लगभग मैंने तीन से चार मिनट इसको और पकाया है चीनी डालने के बाद, और पेस्ट का कलर कितना चेंज हो गया है और ये अच्छे से पक गया है। इसके बाद इसमें डालेंगे आधा चम्मच इलायची पाउडर और डालेंगे इसमें टू टेबलस्पून कटे हुए बादाम, टू टेबलस्पून कटे हुए काजू और टू टेबलस्पून ही डालेंगे इसमें कटे हुए पिस्ता। ड्राई फ्रूट आप और भी ऐड कर सकते हैं अपने पसंद से, या फिर इसमें से स्किप भी कर सकते हैं। और टू टेबलस्पून के करीब मैंने लिया है यहाँ नारियल का पाउडर। जो मार्केट में रेडीमेड नारियल पाउडर मिलता है वही नारियल पाउडर मैंने यहाँ पे यूज किया है। और सभी चीज़ों को हम मिक्स करेंगे बैटर में एकदम अच्छे से और इसे हम दो से तीन मिनट और पकाएंगे ताकि बैटर अच्छे से जो है थिक हो जाए और जब हम इसकी बर्फ़ी बनाएं तो बर्फ़ी अच्छे से सेट हो जाए और ड्राई फ्रूट भी हमारे अच्छे से भुन जाएंगे। तो दो से तीन मिनट और पकाएं। ये देखिए लगभग तीन मिनट मैंने इसको और पकाया है, फ्लेम को मीडियम रखा था और अब पेस्ट हमारा इकट्ठा होने लगा है, एकदम अच्छे से तैयार हो गया है बैटर। अब हम इसे बर्फ़ी सेट करेंगे। अब यहाँ पे बर्फ़ी को सेट करने के लिए मैंने एक प्लेट को घी से ग्रीस कर लिया है और इसके अंदर हम तैयार बैटर को फैलाएंगे। और ऊपर से गार्निशिंग के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ नारियल का पाउडर। नारियल के पाउडर का टेस्ट बहुत अच्छा आता है इसमें और इसको हम नारियल पाउडर से गार्निश कर देंगे। और अब इसको रखेंगे सेट होने के लिए। और अब ये देखिए बर्फ़ी का जो बैटर है वो अच्छे से सेट हो गया है। इससे हम बर्फ़ी के पीसेस कट कर लेंगे। आपकी खजूर की हेल्दी टेस्टी बर्फ़ी एकदम तैयार है। बहुत ही फटाफट बनने वाली ये मिठाई है। तो आप भी इन सर्दियों में ये recipe ट्राई कीजिए और अपने आप को बहुत सारे रोगों से बचाइए। उम्मीद है आज की ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल का आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरी आने वाली न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। फिर मिलेंगे एक और न्यू वीडियो में न्यू recipe के साथ। तब तक के लिए take care and bye bye.